दोस्तों, मेरी आज की वीडियो समर्पित है शिक्षक समाज को, जिनके अमूल्य योगदान के बदौलत ही हम अपने जीवन में नए कीर्तिमान स्थापित कर पाते हैं। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, क्योंकि यहाँ पर होगी सिर्फ और सिर्फ मुद्दे की बात। तो सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरीके से आप अपने MOBILE फ़ोन की स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो आपको गूगल प्ले स्टोर में टाइप करना है ए जेड स्क्रीन रिकॉर्डर। तो इसका लोगो आप देख सकते हैं, मैं ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर चुका हूं, आप भी जल्दी से इसको इंस्टॉल कर लीजिए। तो इंस्टॉल करने के बाद आपको यहां पर काफ़ी सारे आइकन्स मिल जाएंगे, सेटिंग्स का मिल जाएगा, स्क्रीनशॉट का मिल जाएगा और रिकॉर्ड का ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं, गैलरी, कैमरा। तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है रिकॉर्ड पर और आपकी स्क्रीन रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगी। आप ये जो वीडियो देख रहे हैं एट प्रेजेंट, ये वीडियो मैंने इसी एप्लीकेशन की मदद से रिकॉर्ड की है। तो आप देख सकते हैं कितना आसान तरीका है किसी भी MOBILE फ़ोन की स्क्रीन को रिकॉर्ड करना। सिंपली इस ऐप को आपको इंस्टॉल करना है, ओपन कर लेना है, उसके बाद इस बटन को आपको प्रेस करना है, रेड बटन को, जो कि है रिकॉर्ड का। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं WHITEBOARD की। ये इसका लोगो है, डब्लू बना हुआ है बीच में। मैं ऑलरेडी इस ऐप को इंस्टॉल कर चुका हूं, आप भी जल्दी से कर लीजिए। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं और इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद ये पेज ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं आपका WHITEBOARD यहाँ पर ओपन हो चुका है और नीचे आपको पेन मिल जाएगा, जिससे कि आप कोई भी डायग्राम बना सकते हैं, ब्लॉक डायग्राम बना के उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। Let's say मुझे अपने स्टूडेंट को समझाना है कि डायोड क्या होता है, तो सिंपली आप पेन चूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर आप डायोड बना के ईजिली एक्सप्लेन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर आप अपने हिसाब से जो आपका हाथ है उसको यूज़ कर सकते हैं, वो आपका पेन की तरह काम करेगा। आपको यहाँ पर किसी स्पेशल पेन की ज़रूरत नहीं है, जो आपका हाथ है वही काफ़ी है। तो यहाँ नीचे जैसे ही आप ग्रीन पर प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कलर्स मिल जाते हैं और नीचे आपको तीन सर्कल दिखाई दे रहे होंगे बहुत छोटे-छोटे। तो आप देख सकते हैं इनका साइज़ वेरी करता है, तो इसका मतलब है जो पेन है आपका उसकी निब की इंटेंसिटी आप डिसाइड कर सकते हैं। Let's say मैं यहाँ पर मिड में चूज़ कर लेता हूँ और यहाँ लिख देता हूँ डायोड। तो आप देख सकते हैं आप कितने आसानी से यहाँ पर लिख सकते हैं। कोई भी डायग्राम है, ब्लॉक डायग्राम है, तो आप उसको आसानी से एक्सप्लेन कर सकते हैं। और ऊपर आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, अंडू और रीडू का ऑप्शन मिल जाएगा, डिलीट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको जूम का ऑप्शन मिल जाएगा। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप अपने कंटेंट को जूम कर सकते हैं, ठीक है, और जूम आउट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना आसान तरीका है, जो आपकी फिंगर है वो बन चुकी है आपका digital pen. आप अपनी फिंगर की मदद से यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, ब्लॉक डायग्राम बना सकते हैं बहुत ही ईजी वे में। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन की, जिसका नाम है ड्रॉ ऑन स्क्रीन। तो सिंपली आपको गूगल प्ले स्टोर में टाइप करना है ड्रॉ ऑन स्क्रीन।
तो वहाँ से सिंपली आप इसको इंस्टॉल कर लें। मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। तो एप्लीकेशन अब ओपन हो चुकी है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आपका कंटेंट है, जो आपको पढ़ाना है, टीच करना है, तो सिंपली आप उसको ओपन कर लें। आपके पास वर्ड फाइल है या फिर है पीडीएफ, तो आप उसको ओपन कर लें। आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास कुछ कंटेंट है, मैंने इसको ओपन कर लिया है। तो मेरे पास है इंडेक्स। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप अपनी फिंगर को एक digital PEN की तरह यूज़ कर सकते हैं, E-PEN की तरह यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से। तो लेफ़्ट साइड में आपको यहाँ पे काफ़ी सारे आइकन्स दिख रहे होंगे। तो आपको एक आई वाला आइकन दिख रहा होगा, जो डिलीट वाला ऑप्शन है उसके जस्ट नीचे, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने से क्या होगा कि जो आपकी स्क्रीन है, ठीक है, वो आपकी लॉक हो चुकी है, वो मूव नहीं करेगी। सेकंड वाला ऑप्शन है जो ग्रीन है, यहाँ पर ब्रश का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तो इस पर आप क्लिक करते हैं तो जैसे अगर आप इसकी इंटेंसिटी को बढ़ाते हैं, ठीक है, तो इसका इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो आपको ये सिलेक्ट नहीं करना, आपको सिंपली इसको थोड़ा कम करना है, ठीक है, कम पे रखें, लाइक 24 is enough, तो ये काफ़ी है, ठीक है। इससे कम रखेंगे तो और भी ज़्यादा बेटर रहेगा। लेट से यहाँ पर 17 कर लेते हैं और नीचे ऑप्शन आपको मिल जाता है डिलीट का। लेट से आपने यहाँ पर कुछ लिख दिया है, ठीक है, आपको डिलीट करना है, तो सिंपली डिलीट वाला ऑप्शन आपको प्रेस करना है, वो डिलीट हो जाएगा आपके सामने से। और हाँ दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि ये जो आइकन्स हैं लेफ़्ट साइड में आपको दिखाई ना दें, आप हाइड इजीली कर सकते हो इनको, तो सिंपली ऊपर जो एरो है ब्लू वाला, उस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है, वो आपके हाइड हो जाएंगे सारे के सारे icons. Now you can use your finger as a pen. तो आप देख सकते हैं कितने आसानी से आप अपनी फिंगर को एक पेन की तरह यूज़ कर सकते हो। जो MOBILE की स्क्रीन है उस पर आप इजीली पेन चला सकते हो, ठीक है, डिलीट कर सकते हो, जो भी आप यहाँ पर लिख रहे हो उसको डिलीट भी कर सकते हो। तो जो भी लाइन आपको समझानी है, एक्सप्लेन करनी है, जो भी स्टेटमेंट आपको समझानी है, आप इजीली उस पर लाइन चला सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप अपने हिसाब से कंटेंट को समझा सकते हैं। तो यहाँ जब आइकन्स पे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। सबसे ऊपर आपको मिल जाता है कलर्स, तो कलर्स आप चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, अपने हिसाब से। और नीचे आपको मिल जाता है इरेज़र, तो इरेज़र से आप इसको इरेज भी कर सकते हैं इस तरीके से। अगर आपको इरेज नहीं करना है, आपने जो भी कुछ लिखा है सारा का सारा एक साथ डिलीट करना है, तो सिंपली आपको डिलीट पर क्लिक करना है, ठीक है, तो सारा का सारा आपका वैनिश हो जाएगा। तो दोस्तों आपने देखा कितना आसान तरीका है, जो आपका MOBILE फ़ोन है वो एक WHITEBOARD में कन्वर्ट हो गया और जो आपकी फिंगर है वो एक digital PEN में कन्वर्ट हो गई। तो मैं उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो से आपको कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you so much for watching.